ओम शांति।
deh Abhimaan होने कारण फेल हो जाते हैं। वह खुशी, वह नशा नहीं रहता है। कारण क्या है? deh Abhimaan. ये खुशी नशा जाने का कारण जो दूसरों को समझते हैं ना, उनकी बुद्धि थोड़ी कम है। deh Abhimaan तुम्हारे में आया है, खुशी तुम्हारी गई है, नशा तुम्हारा गया है, दूसरे ने क्या किया है? अगर दूसरे के कुछ करने से तुम्हारी खुशी जाती है, तुम्हारा नशा जाता है, तो दूसरे के हाथ में आपने कुछ दिया है या नहीं दिया है, पर अपना तो सब कुछ लुटा दिया है ना। अपनी खुशी गवा दी, अपना नशा गवा दिया, तो खोया तो आपने है, उसका दोष दूसरे के मत्थे क्यों मढ़ रहे हो कि इसकी वजह से मेरी खुशी चली जाती है, इसकी वजह से मेरा नशा उड़ जाता है, मैं वैसे बड़ी खुशी में रहती हूँ और बड़े नशे में रहती हूँ, ये जो दूसरी आत्मा है ना मेरे साथ, इसकी वजह से मेरी खुशी और नशा चला जाता है। किसी की वजह से नहीं जाता, सब कुछ अपनी वजह से ही जाता है। अब याद हो, खुशी ना हो, ये हो ही नहीं सकता। deh Abhimaan है तो खुशी नहीं है। पीछे भी Baba ने कहा था, दुख हो रहा है तो आप पवित्रता की निशानी। देही अभिमानी हो और खुश ना हो, ऐसा नहीं होता। deh Abhimaan है इसलिए खुशी नहीं है, समझा? सोचो उसने इतना दे दिया, इतना दे दिया है जो आपने तो सोचा भी नहीं था, सोचा भी नहीं था। बाकी इनको जितना मिला है, अगर ये सोचने बैठोगे तो पुरुषार्थ करो इनके जैसा, पुरुषार्थ भी करो इनके जैसा, तो जाके देही अभिमानी अवस्था हो। कंपैरिजन तो इनके जैसा चाहिए, नहीं? और पुरुषार्थ दास दासी जैसा करोगे तो कैसे प्राप्ति करोगे? क्या परवाह थी आपको, एक घड़ी मिलता है, और यहाँ हर घड़ी साथ दे रहा है, फिर भी दुखी। और दुख का कारण deh Abhimaan. जिस दिन ये थ्योरी समझ में आ जाएगी ना, उसी दिन हम ऊपर उठ सकेंगे।
ओम शांति।